स्वागत है आपका फिर से mimansa online academy में। चलिए आज हम बात करेंगे रणथम्भौर का इतिहास। रणथम्भौर का इतिहास, ranthambore history of Ranthambore, complete बात करेंगे हम कहानियों के साथ में। चलिए शुरू करते हैं। देखिए, तेरहवीं सदी में पृथ्वीराज चौहान के पुत्र गोविंद देव ने रणथम्भौर वंश में चौहान वंश की स्थापना की थी। रणथम्भौर का प्राचीन नाम रणतःपुर था। रणथम्भौर के चौहान वंश का संस्थापक गोविंद देव को माना जाता है। कौन था यह? पृथ्वीराज चौहान के पुत्र थे। गोविंद देव ने दिल्ली सल्तनत की अधीनता स्वीकार कर ली थी और इन्होंने दिल्ली सल्तनत की अधीनता स्वीकार कर ली थी। गोविंद देव के प्रमुख उत्तराधिकारी, उत्तराधिकारियों की बात करें तो सबसे पहले हम बात करते हैं वीर नारायण की। वीर नारायण, वीर नारायण ने वीर नारायण के शासन में दिल्ली के इल्तुतमिश ने रणथम्भौर दुर्ग पर आक्रमण किया था, जिसमें वीर नारायण विजयी हुआ। कालांतर में इल्तुतमिश ने वीर नारायण को धोखे से दिल्ली बुलवाया और उसकी हत्या करवा दी। तो वीर नारायण की, वीर नारायण वर्सेस इल्तुतमिश। फिर हम बात करते हैं वाग्भट की। वीर नारायण के बाद वाग्भट रणथम्भौर के शासक बने। वाग्भट ने दिल्ली के सुल्तान नसरुद्दीन मोहम्मद को हराया था। ये भी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा आप। फिर हम बात करते हैं जैत्र सिंह की। जैत्र सिंह ने दिल्ली के सुल्तान बलबन को पराजित किया था। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बलबन को हराया था इन्होंने। जैत्र सिंह ने जीते जी अपने तीसरे परंतु योग्य पुत्र hammir को शासक बना दिया। जैत्र सिंह के बत्तीस वर्षों तक शासन किया तथा इसके पुत्र hammir ने इसकी याद में बत्तीस खंभों की छतरी रणथम्भौर दुर्ग में बनवाई थी। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है। फिर हम बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट शासक है हम्मीर देव चौहान। इनका समय था बारह सौ बयासी से तेरह सौ एक तक। चलिए इनके बारे में बात करते हैं। हम्मीर देव चौहान का उपनाम था हट्टी राजा या hammir हट। हम्मीर देव चौहान के काल की प्रमुख घटनाओं की जानकारी हमें निम्नलिखित साहित्य से मिलती है। ये सब इंपॉर्टेंट किताबें हैं, ध्यान रखिएगा। hammir हट की बात करें तो वो है चंद्रशेखर। hammir रासो की बात करें तो वो है जोधराज और इसी नाम से शारंगधर ने भी लिखा है। hammir महाकाव्य की बात करें और सूरजन चरित्र की बात करें तो वो है नयनचंद सूरी। और hammir मदमर्दन ये लिखा था जयसिंह सूरी ने। हम्मीर देव के दरबार में बीजादित्य नाम का कवि भी रहता था। कौन रहता था? बीजादित्य, ध्यान रखिएगा, बीजादित्य। हम्मीर देव चौहान ने शासक बनते ही दिग्विजय की नीति अपनाई और अपने प्रधान पुरोहित विश्वरूप के द्वारा कोटिजन यज्ञ करवाया था।
जलालुद्दीन खिलजी ने सन 1290 में रणथम्भौर पर आक्रमण किया तथा दूसरी बार बारह में किया, पर दोनों बार असफल रहा। किसने किया था? जलालुद्दीन खिलजी ने। अपने 1290 के आक्रमण में जलालुद्दीन खिलजी ने जाहिन दुर्ग पर अधिकार कर लिया था। इस युद्ध में hammir का सेनापति गुरदास सैनी मारा गया। बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है ये, गुरदास सैनी मारा गया। अपने दूसरे आक्रमण में खिलजी ने असफल होने पर कहा था कि ऐसे सौ दुर्गों को मैं मुसलमान की दाढ़ी के एक बाल के बराबर नहीं भी नहीं समझता। ये डायलॉग बहुत इंपॉर्टेंट है। किसने कहा था? जलालुद्दीन खिलजी ने। जलालुद्दीन खिलजी की हार का वर्णन दो लेखकों ने किया है, अमीर खुसरो ने और जियाउद्दीन बर्नी ने। अब आता है कि अलाउद्दीन खिलजी ने रणथम्भौर दुर्ग पर आक्रमण क्यों किया? तो इस युद्ध के निम्न कारण माने जाते हैं। एक तो पहला था खिलजी की साम्राज्यवादी नीति और दूसरा था मोहम्मद शाह को hammir द्वारा शरण देना। तो शरण उसने दी, इस कारण से भी उसने आक्रमण किया। hammir द्वारा सुल्तान को कर ना देना और जलाल जलालुद्दीन का दो बार परास्त होकर लौटना। तो ये सारे कारण जो थे वो अलाउद्दीन खिलजी को एक को आक्रमण करने के लिए उकसाते हैं। खिलजी ने आक्रमण करने के लिए बारह सौ निन्यानवे में उलूग खान, अलप खान और नुसरत खान को भेजा। ऐसा उल्लेख hammir महाकाव्य में मिलता है। युद्ध में hammir की सेना का नेतृत्व भीम सिंह और धर्म सिंह ने किया, जिसमें से सेनापति भीम सिंह इस युद्ध में वीरगति को प्राप्त हुए। वहीं खिलजी की ओर से नुसरत खान इस युद्ध में मारा गया। फिर उसने उलूग खान को अपना सेनापति नियुक्त किया। ये लाइनें बहुत इंपॉर्टेंट है कि सेनापतियों में से कौन मारा गया था। तो खिलजी की तरफ से तो मारा गया था नुसरत खान और hammir की तरफ से मारा गया था भीम सिंह। खिलजी ने चाल चलकर रणमल और रतिपाल, ये दोनों नाम ध्यान रखिएगा, रणमल और रतिपाल को अपनी ओर दुर्ग का लालच देकर मिला लिया और युद्ध जीतकर दोनों को मरवा दिया। रणथम्भौर का साका राजस्थान का पहला साका माना जाता है जो 1301 में हुआ। इसमें रानी रंग देवी के नेतृत्व में जोहर हुआ तथा पुत्री पद्मला ने जल जोहर किया, जो राजस्थान का एकमात्र जल जोहर माना जाता है। hammir महाकाव्य के रचयिता नयनचंद सूरी के अनुसार हम्मीर देव ने अपना सिर काटकर भगवान शंकर को अर्पित कर दिया था। तो ये तो अब hammir महाकाव्य ये बात कहता है। बाकी तो यहाँ पर साका हुआ था और जोहर हुआ था। राजस्थान का पहला साका रणथम्भौर का ही माना जाता है। तो इसी के साथ में रणथम्भौर राज्य का जो इतिहास है, जहाँ से प्रश्न बनते हैं, वो समाप्त होता है। धन्यवाद।